इस वीडियो में हम inertial और non-inertial frame के बारे में पढ़ेंगे। inertial frame क्या है? वो frame जहाँ से खड़े होके, जिस जगह से खड़े होके मैं किसी चीज़ को देख रहा हूँ और जहाँ से मैं देख रहा हूँ या तो वहाँ की वेलोसिटी ज़ीरो है और या वेलोसिटी क्या है, कांस्टेंट। ठीक है, तो अगर कोई ऐसा frame है, कोई भी ऐसी जगह है जहाँ से मैं खड़े होकर देख रहा हूँ, या तो वो ज़ीरो पे है या वो कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव कर रहा है, तो that frame is called inertial frame. अब दूसरा केस, अगर वेलोसिटी कांस्टेंट नहीं है, मान लिया वेलोसिटी कांस्टेंट है ही नहीं ना ज़ीरो है, तो बॉडी के पास एक्सेलरेशन होगा, और अगर एक्सेलरेशन होगा तो भाई क्या है, वो non-inertial frame कहलाएगा। तो अब मैं चलते हुए frame में से जिसके पास एक्सेलरेशन है चीज़ें देखूँगा तो वो चीज़ें अलग दिखाई देंगी। तो यहाँ तक हमें समझ आता है inertial frame और non-inertial frame. ठीक है, तो inertial frame रेस्ट पे होता है, कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव करता है, और या और non-inertial frame एक्सेलरेशन रखता है अपने पास। ठीक है, अब मान लीजिए जैसे सिंपल से क्वेश्चन कर रहे हैं, मैं एक डब्बे में, डब्बे में खड़ा हूँ और ये डब्बा ऊपर जा रहा है, मान लीजिए लिफ्ट है, तो लिफ्ट में हमें पता है नॉर्मल रिएक्शन कहाँ लगती है, ऊपर लगती है, और एम जी कहाँ लगता है, नीचे लगता है। तो अगर मैं बाहर से खड़े होकर देखूँगा तो मेरा एन माइनस एम जी, ऊपर वाली फोर्स माइनस नीचे वाली फोर्स किसके बराबर होगा, एम ए के। अगर कोई बाहर से देख रहा है मुझे, क्योंकि वो किस फॉर्म से देख रहा है, non-inertial, inertial से किससे देख रहा है, non-inertial से। तो जो मेरी इक्वेशन बनेगी इसकी क्या बनेगी, एन माइनस एम जी बराबर एम ए। यहाँ तक क्लियर है? ठीक है, अब अगर मान लिया कि मैं अंदर खड़ा हूँ, मैं अंदर खड़ा हूँ यहीं पे और मैं ही देख रहा हूँ और मैं करेक्ट रीडिंग लगाना चाहता हूँ, तो मेरे लिए तो भाई एक्सेलरेशन तो है ही नहीं, क्योंकि मैं तो उसके अंदर खड़ा हूँ, तो मैं, मैं तो लिफ्ट के रिस्पेक्ट में लेफ्ट कहाँ हूँ, रेस्ट पे, तो मेरा तो बस ये आएगा एन बराबर एम जी, तो पर ये तो गलत हो गया, क्योंकि एन बराबर एम जी से तो थोड़ा सा ज़्यादा है नॉर्मल रिएक्शन। तो उसमें हम करते क्या है, एक सूडो फोर्स लगाते हैं। सूडो फोर्स मतलब फॉल्स फोर्स अपोजिट डायरेक्शन में लगाते हैं जहाँ पे एक्चुअली मोशन हो रहा है। क्यों? क्योंकि मैं कहाँ खड़ा हूँ, non-inertial frame में, तो जो बैकवर्ड डायरेक्शन में मैं फोर्स लगाता हूँ उसे क्या बोलते हैं, सूडो फोर्स। अब देखो ऊपर कौन सी फोर्स है, एन, और नीचे कौन सी फोर्स है, एम जी। अब मुझे एक सूडो फोर्स लगानी है जो मुझे, मुझ पर एक्चुअली लग रही है अगर कोई बाहर से देखता है, और वो कितनी लग रही है, एम ए। कितनी लग रही है, एम ए, यही तो लग रही है, क्योंकि मुझे तो अंदर खड़े होकर पता नहीं चल रहा है मेरा एक्स ए एक्सेलरेशन है, पर बाहर वाले के लिए तो है ही, अर्थ के रिस्पेक्ट में तो है ही। तो हम याली, याली फोर्स कहाँ लगा देंगे, बैकवर्ड डायरेक्शन में। तो non-inertial frame में तुम्हें सूडो फोर्स लगानी पड़ती है, जिसकी वजह से होता क्या है, तुम्हारे सारे न्यूटन के लॉ क्या हो जाते हैं, वैलिड। तो देखो आंसर वही आएगा। अभी इससे पहले हमने क्या करा था, हमने करा था एन माइनस एम जी बराबर एम ए। ठीक है, यहाँ पे फोर्सेस को इक्वेट करा था, और यहाँ पे फोर्सेस को इक्वेट करते हुए हमने क्या ऐड कर दिया उसमें, सूडो फोर्स। आंसर सेम आएगा पर करने का तरीका, तरीका अलग है। क्लियर हो गया ही नहीं? ठीक है, तो सूडो फोर्स कहाँ लगानी है, बैकवर्ड डायरेक्शन में। ठीक है, क्लियर हो गया। अब इसी को ध्यान में रखते हुए एक क्वेश्चन और बता रहा हूँ मैं, ठीक है, last question, please keep this in mind कि इसका फ़ायदा क्या है। अब मान लिया मेरे पास एक कील है, यहाँ पे मेरे पास एक कील है और मैंने कील से एक धागा बाँध रखा है और उस पर एक बॉडी है एम मास की, और मैंने इसे ऐसे घुमा दिया ओमेगा से। किससे घुमा दिया? ओमेगा से। तो देखो दो तरीके हैं, सबको पता है टेंशन लगती है अंदर की तरफ, ठीक है, ये कील है, इसे टेंशन मत मानना, ये कील है, ठीक है। तो टेंशन लगती है और टेंशन हमें क्या प्रोवाइड करती है? सेंट्रीपिटल फोर्स। और सेंट्रीपिटल फोर्स का फॉर्मूला कितना होता है? M V square upon R, ठीक है। अब हमें ये भी पता है वी क्या होता है? आर ओमेगा। वी क्या होता है? आर ओमेगा. तो यहाँ पे मैं अगर वी की वैल्यू रख दूँ आर ओमेगा का होल स्क्वायर अपॉन आर, तो हमारा आंसर कितना आ जाएगा? अगर इसे सॉल्व करेंगे, अगर इसे सॉल्व करेंगे तो कितना आ जाएगा? M R square omega square upon R, एक आर से आर कट जाएगा, तो फाइनली जो हमारा आंसर आएगा वो आएगा एम ओमेगा स्क्वायर आर. मतलब जो इस बॉडी पे टेंशन लग रही है वो कितनी लग रही है? एम ओमेगा स्क्वायर आर, ठीक है। तो ये तो मैंने नॉर्मल तरीके से करा, देखो उसमें मैंने कुछ करा थोड़ी कि मैंने तो भाई कहा कि टेंशन क्या प्रोवाइड कर रही है? सेंट्रीपिटल फोर्स, ठीक है। क्योंकि मैं कहाँ से देख रहा हूँ? बाहर से खड़े होकर देख रहा हूँ। कहाँ से खड़े होकर देख रहा हूँ? बाहर से। तो मैं कौन से frame में हूँ? inertial frame में, ठीक है। अब मान लिया मैं बाहर से खड़े होकर नहीं देख रहा हूँ, मान लिया मैंने अपने आप को बहुत छोटा कर लिया साइज़ में, बहुत छोटा कर लिया, पिचिक सा, ठीक है। और मैं किस पे जा आ, किस पे बैठ जाऊँ? इस पे, इस पे बैठ जाऊँ, ठीक है, ब्लॉक पे, ठीक है। तो अब तो मैं किस frame में आ गया? non-inertial frame में आ गया। तो मैं तो रेस्ट पे दिखूंगा सब, मुझे तो सारी चीज़ें मेरे रिस्पेक्ट में रेस्ट पे है क्योंकि मैं सिस्टम का ही पार्ट बन गया। तो अब मुझे कैसे करना है? मुझे क्या करना है? टी करना है बराबर किसके? सूडो फोर्स के। और सूडो फोर्स कहाँ लगाएंगे हम? बैकवर्ड डायरेक्शन में। भाई जैसे लिफ्ट ऊपर जा रही थी तो सूडो फोर्स कहाँ लगाई थी? नीचे। ऐसी टेंशन उधर तो सूडो फोर्स कहाँ लगाएंगे? उधर। तो या तो M V square by R लिख दो, या टी इज इक्वल टू क्या लिख दो? एम ओमेगा स्क्वायर आर लिख दो। तो ये क्या आ गया हमारा आंसर आ गया, सेम आ गया। तो ये कॉन्सेप्ट होता है inertial और non-inertial frame का। Thank you very much.